राजधानी जैपुर में स्तरक हादसे के बाद हुए विवाद में एक युवक्ती मौत का मामला तूल पकड़ता जा रहा है महराख ओलनी मही इस गटना के बाद परकोटे में तनाव और तैशक कमा हो ले हलाकि देर रात हुई इस गटना के बाद पुलिस ने अतरिक जापता तैनात कर खालात पर काबू पा लिया था लेकिं शनिवाल को युवक्ती मौत की खबर लगते ही बड़ी तालाद में लोग रामगंज और सुवाष्चों के लाके में जमा हुए सुच का मिलने के बाद पुलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुँचे और लोगों से समझाईश की मामले में तेजी दिखाते हुए पुलिस ने तरजन भर लोगों को गरतार कर लिया जैपुर के भीड़ भाड़ वाले रामगंज लाके में एक युवक की हत्या से तनाव और दह्शत का माहौल है बाईकों की टक्कर के बाद यह विवाद शुरू हुआ था इस दोरान जगड़ा कर रहा एक युवक इकबाल रोकने आए लोगों से गाली गलोच करने लगा इसके बाद लोगों ने सरीय और डंडे से ताबड तोड़ वार कर इकबाल को लहू लुहान कर दिया जिसके बाद अस्पताल में उच्चार के दोरान उसकी मौत हो गई इकबाल की मौत की खबर मिलते ही गुस्ताई लोगों ने पहले SMS अस्पताल में हंगावा किया और फिर रामगज बाजार में आज सुबह करीब 10 बजे चाम लगा दिया मौके पर मौझूद पुलिस और प्रशासन के अधिकारियों ने प्रदर्शन कर रहे हैं लोगों से बातचित कर उने समझाया वहीं उनकी मांगों को लेकर भी चर्चाती करीब 3 गंटे समझाईश के बाद लोगों ने चाम हटा लिया और बाजार भी खुल गया बताया जा रहा है कि एक्सिडेंट के बाद एकवाल ने मौके पर खड़े एक बजुर्ब से गाली गलोज कर दी थी इसके बाद आसपास के लोगों ने सरीय और धंडों से उसकी पिटाई कर दी इस दोरान उसके साथ मौझूद उसका छोटा भाई घबरा कर भाग निकला वहीं एकवाल सिर में सरीय लगने से मौके पर ही अचेत होकर गिर गया एकवाल के पैर, सिर और शरीर पर चोट के निशान मिले है फिलाल रामगंज इलाके में तनाव को देखते हुए पुलिस जवानों के साथी स्टी एफ, एर्टी यूनिट्स को बलाया गया है उन्हें तैनातिया गया, पुलिस अधिकारियों ने पुलिस जापते के साथ इलाके में गश्ट कर लोगों को वापिस अपने घुरों की एर भिज़ दिया है पुलिस ने मामले में करीब एक दर्जन लोगों को हिरासत में भी ले लिया है वहीं इलाके में शान्ती बनाये रखने के लिए पुलिस अधिकारी लगाताश्ट कर रहे हैं वहीं पुलिस की साइबर सेल सोशल मेडिया पर अफवा फैलाने या अपत्ती जने कोष्ट करने वालों पर भी निगरानी रख रहे हैं वहीं को लेकर भी बहुत यहां मौकर बेस पशकता नहीं है